Hello my dear friends and student, welcome to my YouTube channel S D F R career में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम top twenty five most important GS question series का part-4 करेंगे, जो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही पूर्ण है, जो एसएससी, रेलवे, NTPC, drdo में बार-बार पूछे गए हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, आइए आते हैं पहले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन वन, सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है? ऑप्शन ए अल्फा किरणों की, ऑप्शन बी बीटा किरणों की, ऑप्शन सी गामा किरणों की, ऑप्शन डी कोई नहीं। दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, सबसे अधिक भेदन क्षमता गामा किरणों की होती है। दोस्तों, गामा किरणों की खोज हेनरी बेकुरल ने की थी। दोस्तों, जबकि अल्फा और बीटा किरणों की खोज रदरफोर्ड ने किए थे। दोस्तों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक ऑप्शन ए बढ़ता है, ऑप्शन बी पहले बढ़ता है फिर घटता है, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहता है, ऑप्शन डी घटता है। दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक बढ़ता है। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर जा रही है तो उसमें स्थित व्यक्ति का भार ऑप्शन ए बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी घट जाएगा, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन डी कोई नहीं। दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, एक लिफ्ट जब समान वेग से ऊपर जा रही है तो व्यक्ति का भार अपरिवर्तित रहेगा, जबकि एक समान वेग से अधिक ऊपर जाएगी तो व्यक्ति का भार बढ़ जाएगा और अधिक स्पीड से नीचे आएगी तो व्यक्ति का भार अपना वास्तविक भार से कम हो, महसूस होगा। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब ऑप्शन ए स्थिर रहता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी बढ़ता है, ऑप्शन डी कोई नहीं। दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी घटता है। दोस्तों, ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब घटता है। दोस्तों, इसीलिए पर्वतारोही जब पर्वत पर जाते हैं तो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं, क्योंकि ऊपर जाने पर वायु का घनत्व तो कम होता है। दोस्तों, क्वेश्चन फाइव, किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है? ऑप्शन ए जल में, ऑप्शन बी वायु में, ऑप्शन सी कोई नहीं, ऑप्शन डी निर्वात में। दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी निर्वात में। किसी वस्तु का भार अधिकतम निर्वात में होता है।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, एवोगाड्रो की संख्या का मान होता है। Option A six point zero two three into ten power two, option B six point zero two three into ten power twenty three, option C six point two three into ten power four, option D six point zero दो तीन इंटू टेन पावर ट्वेंटी फाइव। दोस्तों इसका राइट आंसर है option B six point zero दो थ्री इंटू टेन पावर ट्वेंटी थ्री। दोस्तों next question, question number seven, quantum सिद्धांत प्रतिपादक है। Option A Edison, option B Newton, option C Max Planck, option D Coulomb. दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मैक्स प्लैंक। दोस्तों क्वांटम सिद्धांत की खोज मैक्स प्लैंक ने किया था, जबकि ऑप्शन ए एडिसन, एडिसन ने विद्युत बल्ब का आविष्कार किए थे। ऑप्शन बी न्यूटन, न्यूटन ने बल की खोज किए थे। दोस्तों next question, question number eight, वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाले यंत्र है। Option A hydrometer, option B hygrometer, option C hydrophone, option D megaphone. दोस्तों वायुमंडलीय का आर्द्रता मापने के लिए हम हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं, जबकि किसी द्रव का घनत्व मापने के लिए हम हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा है। ऑप्शन ए गतिज ऊर्जा, ऑप्शन बी दाब ऊर्जा, ऑप्शन सी स्थितिज ऊर्जा। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी स्थितिज ऊर्जा। दोस्तों घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा होती है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि तरंगे होती है। ऑप्शन ए अनुदैर्ध्य, ऑप्शन बी अनुप्रस्थ, ऑप्शन सी विद्युत चुम्बकीय, ऑप्शन डी कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अनुदैर्ध्य। ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती है, जबकि प्रकाश तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूनतम संभव ताप है। ऑप्शन ए माइनस दो सौ तिहत्तर degree Celsius, option B zero degree Celsius, option C one degree Celsius, option D minus तीन सौ डिग्री सेल्सियस। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए न्यूनतम संभव तापमान माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की तीव्रता किस मात्रक से मापी जाती है? ऑप्शन ए वाट में, ऑप्शन बी कैंडिला में, ऑप्शन सी डेसिबल में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी डेसिबल में। दोस्तों ध्वनि की तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है, जबकि वाट में विद्युत शक्ति का, का मात्रक वाट होता है। कैंडेला ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला होता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है। Option A candela, option B Napier, option C newton, option D lux. दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कैंडेला। ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है कैंडेला। अब जबकि ऑप्शन बी नेपियर, दोस्तों नेपियर ने वर्नियर कैलिपर्स का खोज किए थे। ऑप्शन सी न्यूटन, न्यूटन ने बल के खोज किए थे और बल संबंधित तीन नियम दिए थे। ऑप्शन डी लक्स, लक्स दोस्तों प्रतिदीप्ति घनत्व का मात्रक लक्स, लक्स होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ध्वनि की पिच की तीक्ष्णता का निर्धारित होता है। ऑप्शन ए गति से, ऑप्शन बी आवृत्ति से, ऑप्शन सी आयाम से, ऑप्शन डी प्रबलता से। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी आवृत्ति से। ध्वनि की पिच की निर्धारण आवृत्ति से होती है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर प्रयोग में आते हैं। ऑप्शन ए केवल डीसी परिपथ में, ऑप्शन बी केवल एसी परिपथ में, ऑप्शन सी दोनों एसी और डीसी परिपथ में, ऑप्शन डी नन। दोस्तों इसका राइट आंसर है केवल एसी परिपथ में। दोस्तों ट्रांसफार्मर का प्रयोग हम केवल एसी परिपथ में करते हैं और ट्रांसफार्मर का कार्य लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज या हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में परिवर्तित करना है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाला उपकरण को कहते हैं। Option A astrometer, option B activometer, option C barometer, option D crescograph. दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी एक्टिवोमीटर। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरणों को एक्टिवोमीटर कहते हैं, जबकि बैरोमीटर, बैरोमीटर का प्रयोग वायुमंडलीय दाब मापने में किया जाता है और केस्कोग्राफ, केस्कोग्राफ के उपयोग पौधों में वृद्धि मापने में किया जाता है। केस्कोग्राफ की खोज जगदीश चंद्र बसु ने किए थे और बैरोमीटर, बैरोमीटर की खोज ई टोरिसेली ने किए थे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन मैग्नीफाइड ग्लास की भांति प्रयोग होता है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी अभिसारी लेंस, ऑप्शन डी अपसारी लेंस। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अभिसारी लेंस। दोस्तों मैग्नीफाइंग ग्लास में अभिसारी लेंस का हम प्रयोग करते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम किसने मापा था? Option A Copernicus, option B Newton ने, ऑप्शन सी रोमन ने, ऑप्शन डी गैलीलियो ने। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी रोमन ने। दोस्तों प्रकाश के वेग का सर्वप्रथम रोमन ने मापा था। दोस्तों गैलीलियो, गैलीलियो जबकि दूरबीन के खोज गैलीलियो ने किए थे।
और कोपर्निकस कोपर्निकस ने सौरमंडल की खोज की थी, जबकि केपलर केपलर ने ग्रहों की गति के नियम दिए थे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, लड़का पैदा होगा जब ऑप्शन ए एक्स एक्स गुणसूत्र हो, ऑप्शन बी वाई वाई गुणसूत्र हो, ऑप्शन सी एक्स वाई गुणसूत्र हो, ऑप्शन डी वाई एक्स गुणसूत्र हो। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, लड़का पैदा होगा जब एक्स वाई गुणसूत्र हो। दोस्तों अगर एक्स एक्स गुणसूत्र होगा तो लड़की पैदा होगी। दोस्तों मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या छियालीस होती है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑप्शन लैंगरहैंस की दीपिकाएं पाए जाते हैं। ऑप्शन ए प्लीहा में, ऑप्शन बी यकृत में, ऑप्शन सी पिट्यूटरी में, ऑप्शन डी पेंक्रियाज में। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पेंक्रियाज में। दोस्तों लैंगरहैंस दीपिकाएं पेंक्रियाज में पाई जाती हैं, इसे हम अग्नाशय भी कहते हैं। दोस्तों पिट्यूटरी ग्रंथि, ये मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है पिट्यूटरी ग्रंथि, इसे पीयूष ग्रंथि भी कहते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश एंटीबायोटिक दवाई दवाई बनती है। ऑप्शन ए कवक से, ऑप्शन बी वायरस से, ऑप्शन सी बैक्टीरिया से, ऑप्शन डी लाइकेन से। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बैक्टीरिया से। दोस्तों अधिकांश एंटीबायोटिक दवाइयाँ बैक्टीरिया से बनती हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज ऑप्शन ए का स्तर पहले जितना होगा, ऑप्शन बी थोड़ा ऊपर आ जाएगा, ऑप्शन सी ऊपर या नीचे होगा, ऑप्शन डी थोड़ा नीचे आ जाएगा। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी थोड़ा ऊपर आ जाएगा। एक नदी में चलता हुआ जहाज जब समुद्र में आता है तब जहाज थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा। दोस्तों इसका कारण यह है कि, कि जब समुद्र के जल का घनत्व साधारण जल के घनत्व से अधिक होता है, इसीलिए जब जहाज नदी से समुद्र में जाते हैं तो जहाज का स्तर थोड़ा सा ऊपर आ जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, तारे व सूर्य की ऊर्जा के स्रोत है। आप ऑप्शन ए नाभिकीय संलयन, ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन, ऑप्शन सी विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, ऑप्शन डी विद्युत बल। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए नाभिकीय संलयन। सूर्य व तारों की ऊर्जा के स्रोत नाभिकीय संलयन है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, तांबे की गेंद को गर्म करने पर इसका घनत्व ऑप्शन ए बढ़ता है, ऑप्शन बी वहीं रहता है, ऑप्शन सी कोई नहीं, ऑप्शन डी घटता है। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी घटता है। तांबे की गेंद को गर्म करने पर इसका घनत्व घटता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन बने होते हैं ऑप्शन ए डीएनए से, ऑप्शन बी प्रोटीन से, ऑप्शन सी आरएनए से, ऑप्शन डी कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी डीएनए से। दोस्तों गुणसूत्र डीएनए से बने होते हैं।
दोस्तों, जबकि डीएनए का फुल फॉर्म होता है deoxyribose nucleic acid, deoxyribose nucleic acid. जब डीएनए डीएनए का सर्वप्रथम संश्लेषण डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने किया था प्रयोगशाला में। दोस्तों, आरएनए आरएनए का फुल फॉर्म होता है आरऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। दोस्तों दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड हमको कमेंट करके बताना ना भूलें। दोस्तों, आपको जैसे भी वीडियो लगी हो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video.